Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी इस क्लास में Exercise 8.1 के जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं उन्हीं को हम कंप्लीट करेंगे। इससे पिछली क्लास में क्वेश्चन नंबर 6, 7 और 8 हमारे कंप्लीट हो गए थे, तो पिछले वीडियो की लिंक आपको ऊपर मिल जाएगी, अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ से देख सकते हैं। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो जितने चैप्टर कंप्लीट होते जा रहे हैं सभी की लिंक मेंशन है ही, ठीक है। तो क्लास स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है क्वेश्चन नंबर 9। तो क्वेश्चन नंबर 9 थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, तो ध्यान से समझिएगा, एक बार समझ लेंगे तो समझ में आ जाएगा कि कैसे इस तरह के क्वेश्चंस को करना है, ठीक। तो यहाँ पर हमको बोला गया find the area of the region bounded by the parabola y equal to x square and y equal to modulus x। अब यहाँ आ गया है मॉडुलस, ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हमको तो एक एरिया फाइंड करना है जो इससे और इससे बाउंडेड है, बस दोनों का ग्राफ बनाते आना चाहिए। अगर ग्राफ बनाते आता है तो आधा काम तो यूं ही खत्म हो गया। चलिए, तो सबसे पहले तो ये y equal to x square बनाते हैं, अपवर्ड पैराबोला है ये अपना, तो ये बन गया y equal to x square। अब बताती है कि y equal to modulus x कैसा बनाया जाए, तो y equal to modulus x आप कैसे बनाएंगे, इसका फिगर किस तरह से बनता है, आई I mean mean, इसका ग्राफ कैसे बनता है, ऐसा और ऐसा, ठीक है, क्लियर। तो इस तरीके से इसका ग्राफ बनता है, तो इसका ग्राफ भी हम बना देते हैं, तो इस तरीके से कुछ बन जाएगा इसका ग्राफ भी, ये बन गया। तो ये बना अपना y equal to x square और ये बना अपना, थोड़ा छोटा कर देती हूँ, y equal to modulus x बन गए, ठीक है। तो इनसे जो बाउंडेड एरिया है वो फाइंड करना है, तो दोनों से बाउंडेड एरिया जो हमको मिल रहा है ना, वो हमको ये मिल रहा है, ये पूरा और ये पूरा जो अंदर का एरिया। समझ में आ रही बात? यहाँ पर और थोड़ा सा और बना देती हूँ मैं एक छोटा सा और फिगर। तो ये जो एरिया है इतना इतना, ये हमको फाइंड करना है। पहली बात तो ये क्लियर हो गई अपने को कि क्या फाइंड करना है। अब बात आती है कि यहाँ पर आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि ये और ये दोनों सिमेट्रिक हैं, सिमेट्रिक हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर इतना वाला एरिया हम फाइंड कर लें और इसका 2 में मल्टीप्लाई कर दें तो पूरा एरिया मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा, ठीक। तो पहली जो परेशानी थी कि भाई फिगर कैसा बनेगा, पहले वो बनाना है, फिर देखना है कि एरिया कौन सा फाइंड करना है, हमने देख लिया। अब ये एरिया फाइंड कैसे करेंगे, तो इसकी पहली स्टेप हमने देख ली कि भाई ये और ये सिमेट्रिक हैं, तो अगर इसका एरिया हमने फाइंड कर लिया और इसका 2 में मल्टीप्लाई कर दिया तो अपना काम बन जाएगा, ठीक, यहाँ तक पहुंच गए। अब आगे बात आती है कि भाई ये एरिया कैसे फाइंड करें, बहुत सिंपल है। देखिए, तो थोड़ा सा फिगर कंप्लीट कर लेते हैं अपन।
चलिए, तो अब अगर मान लीजिए ये वाला एरिया हम फाइंड कर रहे हैं, तो मैं हमेशा आपने देखा होगा मैं थोड़ा सा रफ फिगर बना के आपको समझाती हूँ ताकि यहाँ पर सारा का सारा हौच पौच ना हो, है ना, आपको एक एक चीज़ क्लियर समझ में आए। तो देखिए, बाकी आपको अलग से रफ बनाने की ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ पर इसलिए बनाते हैं ताकि हमको एक एक चीज़ क्लियर समझ में आ सके। तो ये जो एरिया है, ये वाला एरिया अगर फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से स्ट्रिप कट करेंगे। लेकिन अब आप खुद देख रहे हैं कि ये जो स्ट्रिप है ये तो इसके बाहर जा रही है, यानी अपना जो एरिया इससे बाहर जा रही है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, तो यहाँ पर हमको एक काम करना है, हम क्या करेंगे, इतना एरिया मतलब इस स्ट्रिप के हिसाब का एरिया फाइंड कर जो रहेगा वो फाइंड करने के लिए पूरे स्ट्रिप के एरिया में से इतना इतना वाला माइनस कर देंगे, ये वाला माइनस कर देंगे। कैसे करेंगे वो भी देखते हैं। और उसके लिए एक और चीज़ कि हमको कहाँ से कहाँ तक फाइंड करना है, तो भाई ये जो पॉइंट है कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक अपने को फाइंड करना है। मतलब इस पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स अपने को पता होने चाहिए, और कोऑर्डिनेट्स अगर पता नहीं रहे तो एटलीस्ट एक्स की वैल्यू तो पता ही होना चाहिए, तभी तो हम लिमिट पता कर पाएंगे। तो सीधी सी बात समझ में आ गई होगी आपको। एक बार और यहाँ पर देखिए, बहुत अच्छे तरीके से समझ लीजिए इस चीज़ को कि इस तरीके से ये एरिया अपने को फाइंड करना है मेन, है ना, इससे टू का मल्टीप्लाई कर देंगे तो काम बन जाएगा। तो हमने देखा कि इस तरीके से हमारी स्ट्रिप बन रही है, भाई एक्स एक्सिस के साथ बनेगी, तो ये अपना हो जाएगा डी एक्स और ये पूरी लेंथ हो जाएगी वाई। लेकिन हम कहाँ से कहाँ तक फाइंड करेंगे, तो ये जो है इस तरीके से हमने ये बनाया, मतलब कि यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो पूरा एरिया है, कितना एरिया, ये पूरा जो आपको ट्राइंगल टाइप का दिख रहा होगा, ठीक है, इतना बड़ा है ये तो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे भाई, इस पूरे स्ट्रिप के एरिया में से, समझ रहे हो, यानी कि पूरा जो एरिया है, पूरा का पूरा एरिया, इस पूरे एरिया में से ये जो इतना एरिया है ये माइनस कर देंगे इतना। अब आप बोलेंगे ये कैसे करेंगे, तो बहुत सिंपल है। आप देख पा रहे हैं ये स्ट्रिप पूरी की पूरी, ठीक, मतलब कि अगर पूरा एरिया फाइंड करते हैं तो यहाँ से लेके यहाँ तक करेंगे, पहले ये पॉइंट और फाइंड कर लेते हैं अपन, फिर अपन ये पूरी चीज समझते हैं। तो क्योंकि इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट भी अपने को पता होने चाहिए, तो मेन एरिया अपने को फाइंड करना है ये, ठीक। तो अब हम इसके कोऑर्डिनेट पता कर रहे हैं और हमको ये चीज़ पता है, हमको क्या चीज़ पता है कि भाई ये वाला जो ग्राफ बन रहा है अपना, ये अपना बन रहा है y equal to modulus x का, और ये वाला जो बना हुआ है ये y equal to x square का, मतलब ये ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, मतलब इन दोनों को अगर हम सॉल्व कर लेते हैं तो हमको इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे। तो चलिए करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे पैराबोला की इक्वेशन है y equal to x square और मॉडुलस x क्या है, y equal to modulus x। अब सीधी सी बात है कि अपन फर्स्ट क्वाड्रेंट में काम कर रहे हैं, मतलब कि जीरो से सारी वैल्यूज जो है वो बड़ी हैं। अगर मॉडुलस x की बात करें तो उसकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ये माइनस एक्स वैल्यू देता है कहाँ पर, x is less than zero, zero से छोटी वैल्यू के लिए माइनस एक्स देता है और प्लस एक्स देता है x is greater than and equal to zero. तो यहाँ पर, यहाँ पर जितनी भी वैल्यू रहेंगी ये जीरो और जीरो से बड़ी वैल्यू रहेंगी, इसीलिए यहाँ पर ये वैल्यू देगा पॉजिटिव एक्स। तो यहाँ पर देखिए मॉडुलस एक्स आया है तो मॉडुलस एक्स की डेफिनेशन तो आपको पता ही होनी चाहिए। तो यहाँ पर क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में हम काम कर रहे हैं तो मॉडुलस एक्स की जगह पे हम क्या लेंगे, प्लस का एक्स यहाँ पर लेंगे हम, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में हम काम कर रहे हैं। तो अगर यहाँ पर अपन वैल्यू रख दें इस इधर से, ये वन हो गया, ये टू हो गया, अब इन दोनों को सॉल्व कर रहे हैं हम फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक है, दोनों को सॉल्व कर रहे हैं। तो y equal to modulus x है, यानी कि y की जगह पे मॉडुलस x रख सकते हैं, लेकिन मॉडुलस x की जगह पे क्या रखेंगे हम, x, क्योंकि x is greater than and equal to zero, भाई इतने के लिए पता कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर x की वैल्यू सारी जीरो और जीरो से बड़ी है, तो यहाँ पर हमने रखा y equal to x square में y की जगह पर रखा x equal to x square, ठीक है। अब देखिए चाहे तो सिर्फ x की वैल्यू फाइंड कर लीजिए, मेन हमको x की वैल्यू चाहिए, चाहे तो पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट भी पता कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, ये x उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x square minus x equal to zero. तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, इसको सॉल्व कर लेना है। चाहे तो देखिए दोनों में से x कॉमन लिया तो यहाँ आ गया x minus one equal to zero, तो यहाँ से आ गया x इक्वल टू जीरो और x equal to plus one, ठीक है, मतलब x की वैल्यू आ गई वन। अब यहाँ पर x की वैल्यू वन रखोगे तो वन का स्क्वायर वन, यानी y की वैल्यू क्या आ गई वन। तो दोनों पॉइंट रख लीजिए, y इक्वल टू क्या है, एक्स स्क्वायर है, तो अगर y इक्वल टू एक्स की जगह पे जीरो रखा तो जीरो, और यहाँ पर अगर देखें वन रखते हैं y equal to x square में आप वन रखते हैं तो वन का स्क्वायर वन। समझ में आ गई बात। तो x जीरो पर y जीरो है, x वन पर y वन है, दो पॉइंट मिल गए, तो जीरो जीरो तो अपने पास पहले से ही है, और ये क्या हो गया अपना वन वन, मतलब कि ये जो लेंथ है यहाँ से लेके यहाँ तक की ये है वन, ठीक है, क्लियर। चलिए तो हमारी जो लिमिट रहेगी यानी कहाँ से कहाँ तक, जीरो टू वन रहेगी। चलो तो अब अपन चलते हैं, अपन जो अपना रिक्वायर्ड एरिया है वो फाइंड करते हैं, तो इसका एरिया फाइंड करेंगे। तो इसको थोड़ा सा मैं हटा रही हूँ ताकि आपको क्लियरली स्ट्रिप बना के समझा सकूँ, ठीक। चलिए तो ये भी आपको शो करना है क्योंकि हमने क्या करा है, इस पॉइंट, ये जो पॉइंट है अपना, इसके कोऑर्डिनेट पता करें जिससे अपने को ये वन मिला है। अगर ये वन ही नहीं मिलता तो हम एरिया कैसे फाइंड करते हैं पूरा का पूरा, और पूरा का पूरा एरिया फाइंड करने के लिए हमको यहाँ से लेके यहाँ तक इंटीग्रेट करना होता है इसको, ठीक है। चलिए सो ये अब हटा देते हैं अपन, तो इसको भी आपको शो करना है अपने सॉल्यूशन में। मैं अभी इसको हटा रही हूँ, अब हम डायरेक्ट फाइंड कर रहे हैं एरिया।
तो रिक्वायर्ड एरिया को हम शो कर रहे हैं कैपिटल ए से, ठीक है, जो कि है टू इंटू integration कहाँ से कहाँ तक करेंगे, ज़ीरो टू वन। तो ये लिखा हमने ज़ीरो टू वन। अब इधर लगा दीजिए ब्रैकेट, क्योंकि हम एक एरिया में से दूसरा एरिया माइनस करेंगे यहाँ पर। तो ये तो अपना क्या है, डी एक्स है, ये क्या है, डी एक्स है, और ये लेंथ जो है ये वाई है, लेकिन ये वाई दो पार्ट में डिवाइड हो रही है, कहाँ से कहाँ तक, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक तो ये आ रहा है पूरा अपना, ये, ये अपनी क्या है, मॉडुलस एक्स के लिए है ना, ये मॉडुलस एक्स का ग्राफ है, और ये किसका ग्राफ है, पैराबोला का। हमको चाहिए सिर्फ इतना, तो हम पहले पूरे में से सिर्फ ये वाला जो एरिया है, देखो यहाँ पर रफली समझा देती हूँ थोड़ा सा। हम्म, तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो लाइन है अपनी पूरी की पूरी, देखिए जरा, ये क-, किसके थ्रू बन रही है हमारी, मॉडुलस के थ्रू, है ना, मॉडुलस का जो y है उसके थ्रू। तो यहाँ पर हम लिखेंगे y मॉडुलस फंक्शन अपना है ना, y equal to modulus x, और इसमें से अपन माइनस कर रहे हैं, देखो कहाँ से कितना माइनस करना है, ये इसके नीचे का जितना भी है ये, ये माइनस करना है। तो ये किसके थ्रू बन रहा है, ये अपने पैराबोला के थ्रू, तो माइनस वाई पैराबोला, मैं पूरा नहीं लिख रही हूँ, और डी एक्स अपना एज इट इज। तो आई होप आप समझ पाए होंगे। हमने क्या किया, ये अपनी स्ट्रिप बनी हुई है, ठीक है, तो पूरी स्ट्रिप की अगर बात करें तो ये स्ट्रिप मेन यहाँ से कनेक्टेड है, तो ये अपना है मॉडुलस की लाइन, ठीक, तो y मॉडुलस, अब इसमें से माइनस करना है इतना, ये वाला माइनस करना है, ठीक है, ये वाला इतना पार्ट जो है ये माइनस करना है। तो ये किससे कनेक्टेड है, यहाँ से देखिए हमारी स्ट्रिप कहाँ से कट रही है, यहाँ से, तो ये किसके थ्रू बन रही है, ये पैराबोला के थ्रू। समझ में आ गई बात? बस इतनी सी बात है, इतना अपने को करना है। ये अपन ने समझ लिया, कर लिया, तो अपना काम पूरा खत्म। बस अब कुछ नहीं, y की वैल्यू फाइंड करेंगे, तो यहाँ पर मॉडुलस फंक्शन जो है वहां से अपन लिखेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर पैराबोला से। तो यहाँ पर अपना required area A equal to two into zero to one, तो यहाँ पर y की वैल्यू मॉडुलस, जो अपना मॉडुलस फंक्शन है वहां से लिखेंगे, तो y equal to modulus x। अब यहाँ पर मॉडुलस x लिखेंगे, आ, मतलब मॉडुलस x में प्लस x माइनस x आता है तो क्या लिखेंगे, तो सीधी सी बात है भाई, फर्स्ट क्वाड्रेंट में काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर आएगा पॉजिटिव x, बीच में माइनस, यहाँ पर पैराबोला से उठाएंगे तो पैराबोला में क्या है y equal to x square, तो यहाँ पर अपन ने लिख दिया एक्स स्क्वायर और बाहर अपना क्या है डी एक्स। बस उसको सॉल्व कर देना, अपना काम खत्म। तो a equal to two as it is, इनको इंटीग्रेट कर देंगे तो इसका हो जाएगा x का हो जाएगा x square upon two minus इसका हो जाएगा एक्स क्यूब अपॉन थ्री और ये ज़ीरो टू वन। अब लिमिट रख देंगे तो a equal to two as it is, limit रख रहे हैं तो पहले रखेंगे वन, तो x की जगह पे यहाँ वन का स्क्वायर वन अपॉन टू, यहाँ पर रखेंगे वन का क्यूब वन अपॉन थ्री, तो upper limit minus lower limit, तो ये ज़ीरो अपॉन टू मतलब zero upon two zero minus zero upon three zero लीजिए, तो upper limit minus lower limit रख दी, तो ये तो खत्म, ये बचा तो टू, और इसको सॉल्व कर लेंगे तो टू थ्री ज़ार सिक्स, तो यहाँ थ्री माइनस टू, तो ये क्या आ गया थ्री माइनस टू वन, यानी कि two upon six, two one jar two, two three jar six square units. तो आप देख रहे होंगे कि ये जो सॉल्यूशन था ये तो बहुत ही सिंपल था, इसमें तो कुछ भी नहीं था, इसको तो आप खुद कर सकते थे, लेकिन मेन काम ये था कि अपन फाइंड करेंगे कैसे। तो मेन काम अपन ने ये देखा कि भाई ये मॉडुलस फंक्शन जो है अपना उस, उसका ग्राफ बना हुआ है, ये अपने पैराबोला का ग्राफ बना हुआ है, लेकिन अपने को फाइंड सिर्फ कितना करना था, अपने को फाइंड सिर्फ इतना इतना जो एरिया था ये करना था, बट इसमें ये अलग एक्स्ट्रा चीज आ रही थी तो इसी को हमने माइनस किया है। अब इसको माइनस कैसे किया है, क्योंकि ये कनेक्टेड था अपने पैराबोला से, तो ये हमारा मॉडुलस फंक्शन से कनेक्टेड था, तो मॉडुलस वाले वाई में से पैराबोला वाले वाई को हमने माइनस कर दिया। आप सिंपल लैंग्वेज में ये समझ लीजिए और बस अपना काम बन गया। ठीक है, क्लियर। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर नाइन। तो सोल्यूशन बहुत सिंपल था, एक बार समझ लेंगे तो क्वेश्चन बड़े आराम से बन जाएगा। अब हम देखेंगे next question. So next question है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। तो ये भी थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, बट अगर एक बार समझ में आ गया तो बहुत सिंपल। देखिए तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमको क्या बोला जा रहा है, बस जैसा बोला जा रहा है वैसा करना है अपने को। हमको बोला जा रहा है find the area bounded by the curve this and the line this. तो सबसे पहले देखें x square equal to four y, ये अपना पैराबोला है, तो पैराबोला अपवर्ड पैराबोला, तो उसको सबसे पहले तो बना लेते हैं अपन, ड्रॉ करेंगे। तो पैराबोला अपन ने बना लिया x square equal to four y. अब हमको बोला जा रहा है एंड द लाइन दिस. अब भाई ये लाइन आप देख रहे हैं, तो अगर देखिए अंदाजा है आपको तो आप लाइन बना सकते हैं, लेकिन हमको यहाँ पर अगर देखा जाए तो इस लाइन की बात करें तो ये लाइन ड्रॉ करना है, और ये लाइन हमको ये चीज़ पता है कि ये लाइन और ये जो पैराबोला है ये एक दूसरे को कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करेंगे, तभी तो बाउंडेड एरिया अपन फाइंड कर पाएंगे। तो यहाँ पर अपन सबसे पहले तो क्या करेंगे कि इस लाइन के जो कोऑर्डिनेट्स हैं, यानी दो पॉइंट अपन एटलीस्ट फाइंड करेंगे जो कि इस पैराबोला को किसी ना किसी पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो दोनों को सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो इक्वेशन ऑफ कर्व क्या है अपनी x square equal to four y, और इक्वेशन ऑफ लाइन ये पूरा शो करना है आपको, तभी जाके तो अपन अपना फिगर पूरा ड्रॉ कर पाएंगे। और ये क्या है अपना x equal to four y minus two.
बात समझ में आ गई। अब अपन क्या कर रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ से x की वैल्यू फाइंड करके यहाँ रख देंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए y इक्वल टू, ये माइनस का टू उस तरफ जाएगा प्लस का टू, तो ये हो जाएगा x प्लस टू, और ये फोर डिवाइड में जाएगा तो ये हो जाएगा अपॉन टू। समझ में आ गई बात। यहाँ से हमने y की वैल्यू फाइंड करी, यहाँ पर y की वैल्यू रखेंगे जिससे हमको x की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो इसको दे दीजिए इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे फ्रॉम फर्स्ट, क्या है अपना x square equal to four y. अब y की जगह पे ये रख देंगे अपन, तो रख देते हैं यहाँ पर, एक मिनट, यहाँ पर फोर आएगा, y के मल्टीप्लाई में फोर है तो डिवाइड में फोर आएगा, तो x square as it is four, y की जगह पे अपन ने रखा x plus two upon four, इससे ये कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर आ गया x square equal to x plus two, इस तरफ आएंगे ये तो ये हो जाएगा x square minus x minus two equal to zero, ठीक है। अब आप एक चीज़ देखिए यहाँ पर कि ये आ गई अपनी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इसको सॉल्व करना है तो बिल्कुल सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर, ठीक है, फिर two x plus x minus two, factorise कर लिया, two one jar two plus minus minus, two x में से एक्स जाएगा तो माइनस एक्स बचेगा इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पर इसमें से x कॉमन लेंगे तो ये आ जाएगा x माइनस टू, इसमें से कुछ कॉमन नहीं लेना है, वन ले लेंगे तो x minus two equal to zero, तो यहाँ आ जाएगा x minus two x plus one equal to zero. तो यहाँ से x की वैल्यू एक तो मिल गई प्लस का टू और एक x की वैल्यू मिल गई माइनस का वन। तो एक अपने को x की वैल्यू मिली है, अब यहीं से y की वैल्यू फाइंड कर लेंगे तो y इक्वल टू क्या था, इसको दे दीजिए इक्वेशन नंबर टू, ठीक। तो y क्या हो जाएगा, क्या था x plus two upon four, तो x plus two upon four, तो टू प्लस टू फोर यानी y की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पर वन, ठीक। या फिर बीच में अपन लाइन खींच देते हैं ताकि अपने को समझ में आ सके। और यहाँ पर भी वही y इक्वल टू क्या है x plus two upon four, तो x plus two upon four, तो टू में से वन माइनस होगा तो बचेगा वन, तो ये आ जाएगा वन अपॉन फोर, ठीक। क्लियर, समझ में आ गई बात। तो हमारे पास दो पॉइंट्स आ गए अपने इस लाइन के, क्या क्या, एक्स टू वाई वन और दूसरा पॉइंट है एक्स माइनस वन और वाई वन अपॉन फोर। तो इन पॉइंट्स को यहाँ पर ले लेते हैं और ड्रॉ कर देते हैं अपन लाइन। तो ये पॉइंट अपने को मिला, x अपना टू है और y यहाँ वन है, ठीक। चलिए इसके बाद दूसरा पॉइंट है अपने पास x माइनस वन, तो माइनस वन सीधी बात है यहाँ कहीं होगा माइनस वन, ठीक।
और वन अपॉन फोर है y, तो हाफ ये है तो यहाँ कहीं वन अपॉन फोर होगा, ठीक। तो आप ग्राफ पे बनाएंगे तो सही बन जाएगा। तो ये पॉइंट है अपना वन बाय फोर, ये तो ये हो गया माइनस वन और वन अपॉन फोर। समझ में आ गई बात? तो इसको और इसको ज्वाइन कर देंगे तो अपने को लाइन मिल जाएगी। तो चलिए बना देते हैं इस लाइन को। समझ में आ गई बात? ये लाइन हम, हमने ड्रॉ कर दी, ठीक है, क्लियर। तो ये अपनी लाइन बन गई ये वाली, x equal to four y minus two, line draw कर दी। अब आप देखिए आपका जो पैराबोला है यानी जो कर्व है और लाइन है उससे बाउंडेड एरिया है ये। तो ये एरिया अपने को फाइंड करना है तो बिल्कुल कर देंगे बिना किसी दिक्कत के, क्योंकि देखिए अब इस तरह से अगर अपन स्ट्रिप कट करते हैं तो अपन ने ये स्ट्रिप ले ली, ये और ये, ठीक, क्लियर, स्ट्रिप ले ली। ये जो है ये क्या है अपना डी एक्स, और लिमिट कहाँ से कहाँ तक रहेगी, माइनस वन से लेके टू तक, देख पा रहे हैं आप, ठीक है, कहाँ से कहाँ तक लिमिट रहेगी। देखो डी एक्स लिया है तो डी एक्स है तो लिमिट भी एक्स की लेंगे माइनस वन से लेके टू तक। ये अपन ने स्ट्रिप ली है, ठीक है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि हमको जो एरिया फाइंड करना है वो तो ये एरिया है सिर्फ इतना, बट स्ट्रिप के साथ इतना एरिया और आ रहा है तो उसको माइनस कर देंगे, ठीक, क्लियर, समझ में आ गई बात। तो पहले तो आप इसको वीडियो को पॉज करके नोट करिए क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है। अब हम सीधा एरिया फाइंड करेंगे। सो, अब हम एरिया फाइंड करते हैं। तो रिक्वायर्ड एरिया है अपना, इस पॉइंट को अपन नाम दे देते हैं P, ये O, ये Q, ठीक है। तो P O Q equal to find करते हैं इसको, तो इंटीग्रेट करेंगे कहाँ से कहाँ तक, माइनस वन से लेके टू तक, ठीक है। और ये लेंथ अपनी y है, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर y जो है ये डिवाइड हो रही है, देखिए अपने को मेन फाइंड करना है यहाँ से लेके यहाँ तक, सिर्फ इतना, समझ में आ रही बात, सिर्फ इतना। और मैं इसको थोड़ा सा डार्क कर देती हूँ ताकि आपको क्लियर समझ में आ सके, और इसको खाली कर दिया मैंने, ठीक है। तो जो डार्क पार्ट किया हुआ है सिर्फ ये एरिया अपने को चाहिए, तो अपन क्या करेंगे, ये पूरे में से इसको माइनस कर देंगे, समझ में आ गई बात। तो ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक ये स्ट्रिप है अपनी, ये किसके थ्रू बन रही है, ये लाइन के थ्रू। तो यहाँ से अपन y की वैल्यू फाइंड करेंगे, तो यहाँ लिखेंगे y किसका, लाइन का, और इसमें से माइनस कर रहे हैं अपन y, ये वाला y इतना। तो ये स्ट्रिप आप देख रहे हैं यहाँ से लेके यहाँ तक जो स्ट्रिप बन रही है अपनी, ये किसके थ्रू बन रही है, अपने पैराबोला के थ्रू, ठीक। तो y यहाँ कर्व लिखा है तो आप कर्व लिख लें या पैराबोला लिख लें, जो भी लिख लें। तो यहाँ कर्व दिया है तो अपन कर्व लिख लेते हैं, ठीक है। और ये अपना डी एक्स, तो आई होप बात समझ में आई होगी, ठीक है, क्लियर। चलिए तो अब इसको सॉल्व कर लेंगे और कुछ भी नहीं बचा है। तो ये अपना minus one two two Y line, तो लाइन कहाँ है अपनी, x equal to four y minus two. तो यहाँ पर अपन y की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, तो x plus two upon four रख देते हैं, ठीक, बीच में माइनस वाई कर्व, कर्व क्या है अपना x square equal to four y, तो एक्स स्क्वायर अपॉन फोर, तो यहाँ से y की वैल्यू मिल गई तो यहाँ रख देते हैं, और ये अपना डी एक्स, ठीक, क्लियर। अब बस इंटीग्रेट कर देना है, दैट्स इट। तो करते हैं इसको। तो एरिया पी ओ क्यू को मैं कैपिटल ए से शो कर रही हूँ यहाँ पे, ताकि आराम से समझ में आ जाए आपको। सबसे पहले माइनस वन टू टू, दोनों के साथ देखिए डिनोमिनेटर में फोर है तो कॉमन करके बाहर कर देते हैं, ठीक, कॉमन करके बाहर कर दिया। यहाँ क्या बचा अपने पास, x plus two minus x square d x. बात समझ में आ गई, क्लियर। दोनों के डिनोमिनेटर सेम थे तो एलसीएम लेके भी सॉल्व करते तो न्यूमरेटर तो एज इट इज आ जाता, तो x plus two minus x square denominator बाहर कर दिया, ठीक। अब इसको इंटीग्रेट कर दीजिए, तो ये वन अपॉन फोर अपना बाहर, एक्स को इंटीग्रेट करेंगे तो x square upon two, two x minus x cube upon three. समझ में आ गई बात, ठीक है भाई। टू कांस्टेंट है बट टू के साथ वन है, वन को इंटीग्रेट करेंगे तो एक्स आएगा ना एक्स के रिस्पेक्ट में। अब बस लिमिट रख देना है, तो अपना one upon four as it is. सबसे पहले अपर लिमिट रखेंगे एक्स की जगह पे two, two square four upon two, two two jar four minus two का cube two two jar four, four two jar eight upon three. तो ये आ गया अपना। सबसे पहले अपन ने अपर लिमिट रखी, बीच में माइनस, अब रखेंगे लोअर लिमिट, तो x की जगह आप x, x की जगह पे रखेंगे माइनस वन, तो माइनस वन का square one upon two, two into minus one minus two, minus अपना as it is, minus one का क्यूब तो माइनस वन ही आएगा, तो minus minus plus one upon three. बस इसको सॉल्व कर लेना है, काम खत्म। So one upon four as it is, ठीक है। और क्या करें, ये माइनस साइन को अंदर ले जाते हैं, तो ये फोर अपॉन टू अपना एज इट इज, ठीक है। ये माइनस अंदर गया तो ये हाफ जो है ये माइनस का हो जाएगा, तो माइनस का हाफ प्लस का four as it is, minus अंदर गया तो माइनस माइनस प्लस का टू, ये माइनस का बना eight upon three as it is, ये minus plus minus minus one upon three. यानी देखिए इसके अपॉन में टू था, इसके अपॉन में टू था तो साथ लिख लिया, ये अपनी सीधी सीधी वैल्यू थी अलग कर ली, और minus eight upon three minus अंदर गया तो वन अपॉन थ्री। अब इसको सॉल्व करेंगे आगे, तो ये देखिए दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, तो फोर में से वन माइनस होगा तो ये आ जाएगा अपना थ्री अपॉन टू। इन दोनों को भी सॉल्व कर लेते हैं, दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, दोनों माइनस के हैं, दोनों ऐड हो जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस का नाइन अपॉन थ्री। इन दोनों को ऐड कर देंगे, दोनों प्लस के हैं, फोर प्लस टू सिक्स। समझ में आ गई बात। अब आप देखिए a equal to three three jar nine, तो सिक्स माइनस थ्री प्लस का थ्री, तो three upon two plus three, दोनों को ऐड कर लीजिए तो a equal to two three jar six, six plus three nine upon two square units. बस खत्म। और एक मिनट, ये अपना वन अपॉन फोर तो अपन भूल गए ना, वन अपॉन फोर बाहर था ना, एक मिनट देखिए, देखो ये तो अपन ने सॉल्व कर लिया, वन अपॉन फोर तो अपना रह ही गया ना, तो वन अपॉन फोर बाहर आएगा कि नहीं, तो ये क्या हो जाएगा फोर टू जार एट, तो nine upon eight square units. ठीक, ये आ गया आपका आंसर, क्लियर। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टेन कंप्लीट। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो ये क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल है, इस तरह के क्वेश्चन हम स्टार्टिंग में कर चुके हैं। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, find the area of the region bounded by the curve y square equal to four x and a line x equal to three. तो एक बार सबसे पहले क्या करना है, आपको ये क्वेश्चन खुद से ट्राई करना है, नहीं बनता है तो सोल्यूशन तो यहाँ है, आप कर सकते हैं। तो चलिए इसको करते हैं। तो वाई स्क्वायर इक्वल टू जो फोर एक्स है ये तो अपना पैराबोला है, तो बना लेते हैं यहाँ पर राइट वर्ड पैराबोला है ना, ये बन गया। ठीक है, और क्या बोला जा रहा है कि इस पैराबोला से और लाइन x equal to three से जो बाउंडेड एरिया है वो फाइंड करना है। तो x इक्वल टू थ्री यहाँ कहीं होगा और यहाँ से अपन एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं, तो ये अपन ने लाइन ड्रॉ कर दी। ठीक है, तो ये लाइन बन गई अपनी x इक्वल टू थ्री, ये अपना y डैश y नेगेटिव, ये अपना y पॉजिटिव, ये अपना x एक्सिस और ये अपना नेगेटिव x एक्सिस, ये ओरिजिन जीरो जीरो। ठीक है, तो हमको ये बोला जा रहा है कि ये जो पैराबोला है, पैराबोला बोला तो नहीं है, सिर्फ कर्व बोला गया, तो हाँ ये कर्व है अपना, इससे और इस लाइन से जो बाउंडेड एरिया वो फाइंड करना है। तो देखिए आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि ये जो पूरा एरिया है ये इस y square equal to four x और x इक्वल टू थ्री से बाउंडेड एरिया है, तो फाइंड कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए कर लेते हैं। तो इसमें हमको ये चीज़ पता है कि भाई ये और ये सिमेट्रिक है, तो इसका एरिया फाइंड करके टू का मल्टीप्लाई कर देंगे, अपना काम बन जाएगा। तो ये अपना dx हो गया, ये y हो गया, ये अपनी स्ट्रिप है। ठीक है, अब मेन काम अपना क्या है कि भाई ये क्या है अपना, तो अपने को पहले से ही पता है कि ये जो है x की यहाँ पर वैल्यू थ्री है, तो कहाँ से कहाँ तक अपनी लिमिट रहेगी, जीरो टू थ्री तक। इसका एरिया फाइंड करके टू का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये एरिया भी अपने को मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए कर देते हैं इसको।
कहाँ से कहाँ तक करेंगे, जीरो टू थ्री तक, क्योंकि देखिए अब एक्स एक्सिस ये डी एक्स हमने लिया है ना, तो डी एक्स है तो इसी के साथ लिमिट भी यहीं से लेते हैं हम, है ना। तो ये हमने लिया zero to three y d x. अब वाई की वैल्यू चाहिए तो वाई की वैल्यू कहाँ से लेंगे, ये क्या है अपना y, y square equal to four x, यानी कि ये अपना कर्व यानी पैराबोला की है इक्वेशन, तो वाई की वैल्यू यहीं से लेंगे। तो यहाँ से वाई की वैल्यू फाइंड कर लेंगे अपन। तो यहाँ पर देखिए साइड में लिख लेते हैं since y square equal to क्या है अपना फोर एक्स है, तो y इक्वल टू हो जाएगा plus minus two root x. अब क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में काम कर रहे हैं तो पॉजिटिव वैल्यू लेंगे, तो ये हो जाएगा two into zero to three two root x और डी एक्स अपना एज इट इज। तो देखिए ये टू कॉन्स्टेंट बाहर, टू टू ज़ार फोर, जीरो टू थ्री एक्स की डिग्री रूट मतलब हाफ डी एक्स, तो ये क्या हो जाएगा फोर इंटू एक्स की डिग्री हाफ प्लस वन यानी three upon two upon half plus one यानी थ्री अपॉन टू, और ये लगा दिया अपन ने लिमिट जीरो टू थ्री। अब सीधी सी बात है ये थ्री अपॉन टू है, ये वाला टू ऊपर चला जाएगा तो टू अपॉन थ्री हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा four into two upon three. यहाँ पर लिमिट रख रहे हैं हम, तो सबसे पहले अपर लिमिट एक्स की जगह पे, तो एक्स की जगह पे three, three by two minus zero, three by two रख दिया, upper limit minus lower limit. अब यहाँ पर देखिए ये क्या हो जाएगा फोर टू ज़ार एट अपॉन थ्री, और थ्री की डिग्री थ्री अपॉन टू का मतलब हो जाएगा थ्री रूट थ्री, इस थ्री से ये थ्री गया, ये आ गया eight root three, area find करना था ना, तो ये हो गया स्क्वायर यूनिट्स, खत्म। तो इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था, मेन हमको ये एरिया फाइंड करना था पूरा, तो हमने क्या किया इस एरिया को फाइंड करके टू का मल्टीप्लाई कर दिया और अपना काम बन गया, खत्म। तो इसमें कुछ भी नहीं था। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आगे के जो दो क्वेश्चन हमारे बचे हुए हैं इस एक्सरसाइज के, उनमें हमको बोला गया है चूज द करेक्ट ऑप्शन, यानी कि यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं और एक आंसर सेलेक्ट करना है हमको। तो यहाँ पर हमने ऑप्शन नहीं लिए हैं, सीधा सीधा क्वेश्चन लिख लिया, उसको सॉल्व कर लेंगे तो सीधी बात है कि हमको आंसर तो पता चल ही जाएगा। चलिए, तो ये क्वेश्चन भी आपको सबसे पहले खुद से ट्राई करना है, अगर दिक्कत आती है कहीं फंसते हैं तब आप यहाँ पर सोल्यूशन को देखिएगा, ठीक है। बट मैं इसलिए करा रही हूँ कि अगर दिक्कत आ जाती है तो एटलीस्ट आपके पास एक सोल्यूशन रहे, ठीक। चलिए, तो देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि area lying in the first quadrant, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में काम करना है अपने को, सेकंड थर्ड फोर्थ से अपने को कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो first quadrant and bounded by the circle x square plus y square equal to four. तो यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है आपको कि x square plus y square equal to four, यानी रेडियस यहाँ से कितनी मिल जाएगी अपने को टू, ठीक है। And the lines x equal to zero, x equal to two, यानी इन तीनों चीजों से बाउंडेड एरिया जो है वो फाइंड करना है, लेकिन फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो चलिए सर्कल बनाते हैं सबसे पहले। तो ये बन गया अपना सर्कल, ठीक है। और इसकी रेडियस कितनी है, x square plus y square equal to r square होता है, आर स्क्वायर मतलब कि यहाँ से अपने को टू मिल जाएगा। तो हम सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात करें इसलिए प्लस टू हम लेकर चल रहे हैं। तो ये आ गया अपना टू। क्लियर, समझ में आ गई बात। हमको क्या बोला जा रहा है कि ये circle line x equal to zero, x equal to two, तो भाई एक्स इक्वल टू जीरो तो यहीं पर ये ड्रॉ हो जाएगी और एक्स इक्वल टू टू ये ड्रॉ हो जाएगी।
ठीक, तो x इक्वल टू जीरो तो अपनी यही लाइन है ना, और x इक्वल टू टू ये लाइन है, ठीक है। तो इससे जो बाउंडेड एरिया है फर्स्ट क्वाड्रेंट का वो अपने को फाइंड करना है, मतलब कि ये जो एरिया है अपना, ये वाला एरिया अपने को फाइंड करना है। कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे स्ट्रिप बना के कर लो चाहे ऐसे स्ट्रिप बना के कर लो, ठीक है। तो ये हो जाएगा dx, लिमिट कहाँ से कहाँ तक रहेगी, जीरो से लेकर टू तक, और ये लेंथ हो गई y। तो चलिए कर लेते हैं, कुछ भी नहीं है इसमें। तो ये क्या हो जाएगा अपना रिक्वायर्ड एरिया, इसको इंटीग्रेट करेंगे कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर टू तक, y dx। अब y की वैल्यू किससे फाइंड करेंगे अपन, अपने सर्कल की इक्वेशन से। तो सर्कल की इक्वेशन अपनी क्या है, x square plus y square equal to four, तो y square equal to four minus x square, तो y equal to plus minus root four minus x square. तो पॉजिटिव वैल्यू लेंगे क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात हो रही है। तो यहाँ पर हमने लिया जीरो टू टू, ये क्या आ जाएगा root four minus x square d x. Four को अपन लिख सकते हैं क्या, टू का square minus x square d x. अब यहाँ पर सीधा सीधा फॉर्मूला, वही फॉर्मूला जो जब भी ये फॉर्मूला आया तो बस यही फॉर्मूला तो लगाया हमने, ठीक है, यही फॉर्मूला लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा अपना x upon two root a square minus x square, मतलब फोर माइनस एक्स स्क्वायर, फिर प्लस ए स्क्वायर यानी टू स्क्वायर यानी फोर अपॉन टू, और यहाँ आ जाएगा sine inverse x upon a की जगह पे टू, लिमिट लगा देंगे जीरो से लेके टू तक। अब बस लिमिट रखना है, काम खत्म। तो यहाँ पर सबसे पहले टू रखेंगे, तो यहाँ पर टू रखा तो टू अपॉन टू वन हो गया, और यहाँ पर टू रखेंगे एक्स, देखो सभी जगह पे सबसे पहले अपर लिमिट यानी एक्स की जगह पे टू रख रहे हैं। अब यहाँ पर अगर आप एक्स की जगह पे टू रखते हैं तो टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, four, four minus four zero, मतलब ये पूरा जीरो। तो यहाँ लिमिट रखने का कोई मतलब नहीं, मैं यहाँ पर शो नहीं कर रही हूँ, है ना आपको, बट जब भी आप सॉल्व करेंगे तो आप पूरा शो करिएगा, ठीक है। तो ये हो गया जीरो। अब यहाँ पर रखते हैं तो four upon two, two two jar four हो गया। यहाँ क्या रखेंगे अपन, साइन इनवर्स एक्स की जगह पे टू अपॉन टू यानी वन, ठीक। तो अपर लिमिट रख दी, बीच में माइनस, अब लोअर लिमिट, तो यहाँ जीरो रखा तो ये पूरा जीरो, और साइन इनवर्स जीरो जीरो, ये खत्म, ठीक है। तो ये हो गया टू, और साइन इनवर्स वन अपना होता है पाई बाय टू, टू से टू कैंसिल, ये आ गया पाई स्क्वायर यूनिट्स, ठीक है। तो देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। हम्म, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में ए ऑप्शन है पाई, तो पाई ही इसका ए ही ऑप्शन आन, मतलब आंसर हो गया। बी है पाई बाई टू, सी है पाई बाई थ्री, डी है पाई बाई फोर, तो करेक्ट ऑप्शन इज ए, ठीक है ना। जो एरिया है वो क्या आ गया आपका पाई स्क्वायर यूनिट्स, यानी कि जो करेक्ट आंसर है वो है ए, ठीक, क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कंप्लीट। अब हम देखेंगे नेक्स्ट।
सो क्वेश्चन नंबर 13 इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर भी चार ऑप्शन दिए हैं, हमको देखना है, तो सॉल्व कर लेंगे तो आंसर पता चल जाएगा। चलिए, तो यहाँ पर बोला जा रहा है area of the region bounded by the curve this and the line y equal to 3 is, यानी कि ये कर्व और इस लाइन से जो बाउंडेड एरिया है वो अपने को पता करना है। तो चलिए कर लेते हैं। सबसे पहले y square equal to four x को हम ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पर पैराबोला हमने ड्रॉ कर लिया y square equal to four x. अब लाइन y इक्वल टू 3, तो y इक्वल टू 3 लाइन हमेशा एक्स एक्सिस के पैरेलल ड्रॉ होगी। सो, हमने सपोज किया कि भाई y इक्वल टू 3 यहाँ कहीं आ रहा है, इसको अपन ड्रॉ करते हैं। तो इस तरीके से अपन ने ड्रॉ करा है इसको, देखिए थोड़ी सी टेढ़ी बन गई है। तो ये हो गई y इक्वल टू 3 लाइन। तो पैराबोला और इस लाइन का जो बाउंडेड एरिया है ये आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि इतना जो एरिया है यही एरिया दोनों से बाउंडेड दिख रहा है, यानी लाइन और पैराबोला से बाउंडेड एरिया जो है ये है, और ये हमको फाइंड करना है। हमको ये चीज़ पता है कि ये जो पॉइंट है यहाँ पर जो कोऑर्डिनेट्स रहेंगे इस पॉइंट के, तो y की वैल्यू 3 है, x की वैल्यू 0 है, तो ये हो जाएंगे हमारे 0 3। ठीक है, तो अब यहाँ पर कौन सा जो दूसरा तरीका हमने सीखा था वो अप्लाई कर देंगे, कुछ नहीं, ये मैं हटा रही हूँ, है ना। तो यहाँ पर स्ट्रिप ले लेंगे इस तरीके से, ये स्ट्रिप ले लिया हमने। अब y एक्सिस क्या लेंगे तो ये dy हो जाएगा और लिमिट भी हम y से ही लेंगे, ठीक है, क्लियर। और ये लेंथ हो जाएगी हमारी x, बस इतना समझने की जरूरत है, दैट्स इट, अपना काम खत्म। तो ये तो अपना ओरिजिन O होता है, O, इसको नाम दे देते हैं A, इसको नाम दे देते हैं B। तो O A B O area अपन फाइंड कर रहे हैं, ठीक है। तो O A B O ये एरिया फाइंड कर रहे हैं। तो यहाँ पर कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट करेंगे हम, देखिए dy लिया है, dy, तो y के अलोंग ही हम लिमिट भी देखेंगे क्योंकि हमको इतना एरिया पूरा फाइंड करना है। तो 0 टू 3, 0 टू 3 और x dy। अब x की वैल्यू फाइंड करनी होगी क्योंकि y के रिस्पेक्ट में हम इंटीग्रेट कर रहे हैं इसको, तो y की वैल्यू कहाँ से फाइंड करेंगे, ये क्या अपना पैराबोला है, पैराबोला की इक्वेशन ये है, यहाँ से अपन x की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो y स्क्वायर इक्वल टू क्या है, फोर एक्स है, x की वैल्यू जो ये 4 इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा y square upon four equal to x, ठीक। तो रख देते हैं x की जगह पे, तो ये हो जाएगा अपना 0 टू 3, x की जगह पे हमने रखा y square upon four d y, ठीक है, तो वन अपॉन फोर तो अपना कांस्टेंट है, इसको बाहर कर देंगे अपन, तो अपन ने बाहर कर दिया। ठीक है, integration of y square d y, तो इसको इंटीग्रेट नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। तो one upon four as it is ये हो जाएगा, y की degree two plus one upon two plus one, तो वाई क्यूब अपॉन थ्री और ये लिमिट जीरो टू थ्री। बस अब ये जो थ्री है कांस्टेंट है, अपॉन में बाहर कर लेंगे, तो one upon four into three अपन ने बाहर कर लिया, वाई क्यूब अकेला बचा है, जीरो टू थ्री, लिमिट रख देंगे फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व। ठीक है, और यहाँ पर लिमिट रखना सबसे पहले अपर लिमिट y की जगह पे थ्री, तो थ्री का cube minus lower limit zero का क्यूब, इसको सॉल्व कर लेंगे तो one upon twelve, three three ज़ार नाइन, नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन, और ये जीरो तो खत्म, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन, नाइन अपॉन फोर, तो nine upon four square units क्योंकि एरिया है। अब देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। सो यहाँ पर ए है टू, बी है नाइन अपॉन फोर, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन है बी, सी है नाइन अपॉन थ्री, डी है नाइन अपॉन टू, तो करेक्ट ऑप्शन इज बी। ठीक है, क्लियर। तो हमको एरिया कौन सा फाइंड करना था, एक छोटा सा फिगर बना के समझा देती हूँ मैं आपको, ताकि आप कंफ्यूज ना हो, क्योंकि यहाँ पर हमको दूसरी चीज़ें भी ड्रॉ करनी होती हैं, इसलिए हमने नहीं किया। हमको ये वाला एरिया फाइंड करना, ठीक है, तो हमने फाइंड कर लिया। तो इसको नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। बाकी आज की क्लास में हम बस इतना ही करेंगे। इस क्वेश्चन के साथ ही हमारी जो एक्सरसाइज 8.1 है वो कंप्लीट हो गई है, और आई होप कि एक्सरसाइज 8.1 का जो कॉन्सेप्ट था, जो क्वेश्चन थे, ये सभी आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।